Welcome back everyone, welcome to civil services study. Test number 439 लगाते हैं यूपीएससी सिविल सर्विसेज प्रीलिम्स के लिए। फोकस करेंगे जूलॉजी के प्रश्नों पर, जनरल साइंस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज डेट कितनी हो गई है? 13 जुलाई 2020। तो आ जाइए क्वेश्चन नंबर 1 है, 3 से 4 सेकंड का टाइम मिलेगा एक प्रश्न को पढ़ने के बाद। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 3 स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताना कि इनमें से कौन सा कथन करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट है, सजीवों में दो प्रकार के न्यूक्लिक एसिड पाए जाते हैं। कितने प्रकार के? दो प्रकार के न्यूक्लिक एसिड। अधिकतर जीवों में अनुवांशिक पदार्थ डीएनए होता है और कुछ विषाणुओं में आरएनए अनुवांशिक पदार्थ के रूप में मिलता है। तो कुछ विषाणुओं में आरएनए अनुवांशिक पदार्थ के रूप में मिलता है, इस तरह के स्टेटमेंट तो करेक्ट ही हो जाते हैं, मिलता होगा। अधिकतर जीवों में अनुवांशिक पदार्थ डीएनए होता है, बिल्कुल होता है। और सजीवों में दो प्रकार के न्यूक्लिक अम्ल पाए जाते हैं, डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक अम्ल और राइबोज न्यूक्लिक अम्ल, मतलब डीएनए आरएनए। तो करेक्ट है तीनों के तीनों स्टेटमेंट, डी है इसका आंसर। तो सजीवों में दो प्रकार के न्यूक्लिक एसिड पाए जाते हैं, D I D deoxyribose nucleic acid और राइबोज न्यूक्लिक एसिड। अधिकतर जीवों में अनुवांशिक पदार्थ डीएनए होता है और कुछ विषाणुओं में आरएनए अनुवांशिक पदार्थ के रूप में मिलता है, लेकिन यह अधिकांशतः वाहक के रूप में कार्य करता है। क्वेश्चन नंबर 2 पर आ जाइए। डीएनए में उपलब्ध कौन से यौगिक अमीनो अम्ल बनाते हैं? ग्वानिन, एडेनिन, टायरोसिन, साइटोसिन, बताइए कौन कौन से। बचपन में पढ़ा होगा आपने, नाइन्थ में, टेंथ में, अगर बायोलॉजी साइंस साइड रहा होगा तो। तो ग्वानिन है इसमें, एडेनिन भी है, साइटोसिन भी है, टायरोसिन नहीं है। तो फोर्थ को एलिमिनेट करके लगा दीजिए आंसर 1 2 और 3। तो देखिए डीएनए एक लंबा बहुलक है जिसकी लंबाई सामान्यतः इसमें मिलने वाले न्यूक्लियोटाइड्स पर निर्भर होती है। डीएनए में एडेनिन, ग्वानिन तथा साइटोसिन अमीनो अम्ल बनाते हैं। टायरोसिन स्तनियों के शरीर में होने वाला एक अतात्विक अमीनो अम्ल है, नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड है। तो एडेनिन, ग्वानिन, एजीटी याद रखिए। क्वेश्चन नंबर 3 पर आ जाइए। डीएनए की निम्नलिखित में से किस विशिष्टता ने उसे पीढ़ी दर पीढ़ी आनुवंशिक सूचना संग्रह और प्रेषण करने के लिए अद्वितीय रूप उपयुक्त बनाया है? अद्वितीय रूप से उपयुक्त बनाया है कौन सा? ऊतक सुग्राही है, ये कोशिका सुग्राही है, दो रज्जु को मतलब 2 स्ट्रैंड्स की पूरकता रखता है, या फिर डबल हेलिक्स है। एक प्रश्न बड़ा पूछते हैं कि डीएनए का द्विकुंडलिनी मॉडल किसने बनाया, तो वाटसन क्रिक है उसका उत्तर। लेकिन यहाँ पर उत्तर है दो रज्जुकों की पूरकता, दो रज्जुकों की पूरकता, 2 स्ट्रैंड्स।
तो सी है इसका आंसर। तो देखिए, डीएनए की दो रज्जुकों से संयुक्त संरचना उसे पीढ़ी दर पीढ़ी अनुवांशिक सूचना संग्रह और प्रेषण करने हेतु सक्षम बनाती है। क्वेश्चन नंबर फोर है, डीएनए के दो रज्जुकों के क्षार आपस में किस बंध के द्वारा जुड़े होते हैं? अब तक ज्ञात नहीं किया जा सका है, सहसंयोजक बंध, हाइड्रोजन बंध या फिर नाइट्रोजन बंध। इसका उत्तर है option number C, hydrogen bond. Important है ये प्रश्न, मोस्ट इम्पोर्टेंट है। ऐसे प्रश्न पीएमटी में भी कई बार पूछे गए। तो देखिए, द्विकुंडलिनी डीएनए के दोनों रज्जुकों के क्षार आपस में हाइड्रोजन बंध द्वारा युग्मित होकर क्षार युग्म बनाते हैं। एडेनिन व थाइमिन जो विपरीत रज्जुकों में होते हैं और आपस में दोनों हाइड्रोजन बंध से जुड़े होते हैं। ठीक उसी तरह से ग्वानिन साइटोसिन से तीन हाइड्रोजन बंध के द्वारा बंधा रहता है, जिसके फलस्वरूप सदैव यूरिन के विपरीत दिशा में पिरिमिडीन होता है और इससे कुंडली के दोनों रज्जुकों के बीच लगभग जो है वो दूरी समान रहती है। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। दो स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताना है कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट है, अनुवांशिक सूचनाओं का प्रवाह डीएनए से आरएनए में होता है और अनुवांशिक अनुवांशिक सूचनाओं का संचय जो होता है वो डीएनए द्वारा व अनुवांशिक सूचनाओं का स्थानांतरण आरएनए के द्वारा होता है। बिल्कुल, अनुवांशिक सूचनाओं का प्रवाह डीएनए से आरएनए में होता है और अनुवांशिक सूचनाओं का संचय डीएनए द्वारा होता है और अनुवांशिक सूचना का स्थानांतरण आरएनए के द्वारा होता है। स्थानांतरण क्या होता है? एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाना। दोनों के दोनों करेक्ट हैं, सी एस का आंसर। तो अनुवांशिक सूचनाओं का प्रवाह डीएनए से आरएनए में होता है, डीएनए से आरएनए में, वे आरएनए से जो है प्रोटीन में होता है और डीएनए व आरएनए दोनों आनुवंशिक पदार्थ के रूप में कार्य करते हैं। डीएनए अधिक स्थायी होने से अनुवांशिक सूचनाओं के संचय हेतु सबसे उपयोगी, जबकि अनुवांशिक सूचनाओं के स्थानांतरण हेतु आरएनए उपयुक्त है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, डीएनए की एक रज्जुक से अनुवांशिक सूचनाओं का आरएनए में प्रतिलिपिकरण मतलब कॉपिंग करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? जीनोम एडिटिंग, उत्परिवर्तन यानी म्यूटेशन, अनुलेखन या ट्रांसक्रिप्शन। तो जीनोम एडिटिंग नहीं कहते इसको, उत्परिवर्तन नहीं कहते इसको, बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन। क्या बोलते हैं? अनुलेखन। तो डीएनए की एक रज्जुक से अनुवांशिक सूचनाओं का आरएनए में प्रतिलिपिकरण मतलब कॉपिंग करने की प्रक्रिया को अनुलेखन ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। अनुलेखन के दौरान दोनों रज्जुकों का प्रतिलिपिकरण एक साथ नहीं होता, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना। दो स्टेटमेंट एक बार फिर से बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट है, वंशानुक्रम की क्रियात्मक इकाई को जीन कहते हैं और जीन कोशिकाओं के आरएनए पर उपस्थित रहते हैं। देखिए, जीन कोशिकाओं के डीएनए पर उपस्थित रहते हैं, आरएनए पर उपस्थित नहीं रहते। दूसरा वाला गलत है, केवल पहला करेक्ट है यहाँ पर।
तो कथन दो असत्य है, जीन अनुवांशिक जीन जो है वंशानुक्रम की क्रियात्मक इकाई है तथा ये डीएनए पर उपस्थित रहते हैं। कहाँ? डीएनए। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। विभिन्न आरएनए और उनके कार्यों के संबंध में नीचे दिए गए युग्मों पर विचार करना है। एमआरएनए, टीआरएनए, आरआरएनए मतलब मैसेंजर आरएनए और राइबोसोमल आरएनए और टीआरएनए होता है स्थानांतरण आरएनए। अब बताइए इसके सामने कुछ लिखा है, क्या ये करेक्ट है? एमआरएनए मतलब टेम्पलेट प्रदान करता है क्या? टीआरएनए अमीनो अम्ल लाता है, आरआरएनए स्थानांतरण के दौरान संरचनात्मक व उत्प्रेरक की भूमिका निभाता है। बिल्कुल तीन टाइप के आरएनए होते हैं, करेक्ट है। देखिए तीनों के तीनों सुमेलित भी हैं, एमआरएनए, टीआरएनए और आरआरएनए। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। तो जीवाणुओं में मुख्यतः तीन प्रकार के आरएनए होते हैं, एमआरएनए मतलब मैसेंजर आरएनए, टीआरएनए मतलब ट्रांसफ़र आरएनए और आरएनए मतलब राइबोसोमल आरएनए। अब देखिए सभी तीनों आरएनए प्रोटीन, सभी तीनों आरएनए कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण के लिए आवश्यक हैं। जो एमआरएनए है वो टेम्पलेट प्रदान करता है, जो टीआरएनए है वो अमीनो अम्ल के लाने व अनुवांशिक कूट को पढ़ने का काम करता है, जो आरआरएनए है वो क्या करता है, स्थानांतरण के दौरान संरचनात्मक व उत्प्रेरक की भूमिका निभाता है। तो याद रखिएगा mRNA, tRNA, rRNA, ribosomal RNA, transfer RNA और मैसेंजर आरएनए। क्वेश्चन नंबर नाइन है, ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट मानव जीनोम परियोजना के संबंध में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। यह परियोजना अमेरिकी ऊर्जा विभाग, राष्ट्रीय स्वास्थ्य संस्थान व ब्रिटेन द्वारा शुरू की गई थी और इस परियोजना का उद्देश्य मानव जीनोम में स्थित क्षारों के अनुक्रम का पता लगाना था। बिल्कुल करेक्ट है पहला स्टेटमेंट, दूसरा भी करेक्ट है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। तो देखिए ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट या मानव जीनोम परियोजना तेरह वर्ष की योजना थी जिसे अमेरिकी ऊर्जा विभाग व राष्ट्रीय स्वास्थ्य संस्थान द्वारा सहयोग प्राप्त था और प्रारंभिक वर्षों में केवल ब्रिटेन की भागीदारी थी इसमें, किंतु बाद में जर्मनी आया, चीन आया, जापान आया, फ्रांस आया व अन्य देशों द्वारा इसको सहयोग प्रदान किया गया। ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट एक वृहद योजना थी जिसका उद्देश्य था मानव जीनोम में स्थित सभी क्षारों का अनुक्रम करना। क्वेश्चन नंबर दस है, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का नाम आपने सुना होगा, उससे रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट है, हिंदी को बोलते हैं इसको। डीएनए अंगुली छाप तकनीक के संदर्भ संदर्भ में या संबंध में विचार करना है। पहला स्टेटमेंट है, यह दो व्यक्तियों के बीच डीएनए अनुक्रम की तुलना करने के लिए एक त्वरित विधि है। बिल्कुल है भाई। यह पैतृक परीक्षण में सहायक करती है। बिल्कुल आप पहचान सकते हो कि इस बालक का पिता या माता कौन है या इसके गार्जियन कौन है डीएनए के द्वारा। यह मानव जीनोम के अनुवांशिक नक्शे को तैयार करने में लाभदायक है। यह है, यह बिल्कुल अनुवांशिक नक्शे को तैयार करने में लाभदायक है। सारे के सारे तो करेक्ट हो गए, इसमें डी हो गया इसका आंसर वन टू थ्री। तो देखिए, यदि दो व्यक्तियों या किसी जनसंख्या के लोगों के बीच अनुवांशिक विभिन्नता का पता लगाना हो तो हमेशा डीएनए का अनुक्रम ज्ञात करना होगा, जो कि एक कठिन कार्य है। लेकिन दो व्यक्तियों के डीएनए अनुक्रमों के बीच तुलना करने हेतु जो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग है ना, बड़ी त्वरित त्वरित विधि है। किसी भी व्यक्ति के विभिन्न ऊतकों, जैसे कि उसका ब्लड हो गया, बाल हो गया, स्किन की लेयर यानी त्वचा हो गई, हड्डी, लार, शुक्राणु आदि से प्राप्त डीएनए में एक समान बहुरूपता मिलती है, जो न्यायालयी उपयोग में एक पहचान औजार के रूप में उपयोगी होती है। चूँकि बहुरूपता जनक के बच्चों की ओर वंशागत होती है, इसलिए डीएनए अंगुली छाप विवाद की स्थिति में पैतृक परीक्षण सहायक है। समरूपता मिलती है मतलब एक जैसे होंगे तो समरूपता मिलती मिलेगी ना, दूसरे परिवार का होगा तो कैसे समरूपता मिलेगी, तो इसी चीज़ को पहचान लिया जाता है। अब देखिए, डीएनए अनुक्रम में मिलने वाली बहुरूपता के साथ साथ डीएनए फिंगरप्रिंटिंग ह्यून ह्यूमन जीनोम के अनुवांशिक नक्शे तैयार करने में भी लाभदायक है। तो ये दस प्रश्न थे जूलॉजी के, अच्छे से इसका रिवीजन कर लेना साइंस के। यूपीएससी की सिविल सेवा की तैयारी ना कर रहे हो तब भी आपको इन प्रश्नों के उत्तर पता होने चाहिए कुछ के, तो धन्यवाद।